पहाड़ों पर बर्फबारी जारी है और जनवरी के महीने में पहाड़ों पर जमकर बर्फबारी हुई। गैरसैंड के उत्तराखंड विधानसभा परिसर पर एक फुट से ज्यादा बर्फ जमा हुआ है। तस्वीरें जो दिखा रहे हैं हम आपको आपके टीवी स्क्रीन पर। तो बर्फबारी के चलते विधानसभा भवन परिसर की खूबसूरती और भी बढ़ गई है। लोग बर्फबारी के अद्भुत नजारों को देखने के लिए पहुंच रहे हैं। वहीं कई जगहों पर बर्फ के चलते रास्ते जाम भी हो गए। वहीं मसूरी शहर में बर्फ तीसरे दिन भी लोगों के लिए मुसीबत बनी रही। शहर में बर्फ के ऊपर पाला पड़ने से वाहनों के फिसलने का खतरा बन गया। भारी बर्फबारी से कई गांवों का संपर्क मार्ग कट जाने से जनता की मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं। तो शहर और आसपास के गांवों में बिजली पानी की समस्या से लोग परेशान हैं। वाहनों के ऊपर बर्फ की मोटी चादर अभी भी जमी है, तो पाले की वजह से फंसे पर्यटक वाहनों को स्थानीय लोग और पुलिस के जवान धक्का मारकर निकालने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे सैलानी सुरक्षित निकल सके। शहर के अधिकांश संपर्क मार्ग भी पाले के कारण बंद है। नगर प्रशासन पाले को जे सी बी मशीन से पाले हटाने की कोशिश कर रहा है।
बर्फबारी का तो हमें बहुत आनंद लिया जी, और अब जो पाला पड़ रहा है और जो फिसलन हो रही है, चलने में ही बहुत भारी मुश्किल हो रही है। अब आज हमने वापस निकलना था तो होटल से गाड़ी निकालना बहुत मुश्किल हो रहा है, क्योंकि वहाँ से होटल वाले रोड से कोई बर्फ हटाने का तो कोई इंतजाम प्रशासन की तरफ से है नहीं कोई। तो सोच रहे हैं वापस जाने का, पर फंसे हुए हैं, क्या करें।
बर्फबारी जितनी पड़ने पर अच्छी लगती है, उसके उसके बाद स्थानीय लोगों की दुश्वारी उतनी ज़्यादा बढ़ जाती है। आप देखोगे लंढौर की साइड जाओगे या आप किताबगढ़ की साइड जाओगे तो पाला से लोग, पाले से पाला पड़ा हुआ है, बर्फ के ऊपर लोग फिसल रहे हैं, बुजुर्ग फिसल रहे हैं, बच्चे फिसल रहे हैं, तो कहीं ना कहीं लोगों की दुश्वारी तो बढ़ गई है बर्फ से।
बर्फबारी तो बिल्कुल ठीक हुई, फर्स्ट क्लास हुई, लेकिन जो उसके बाद जनता को भुगतना पड़ रहा है वो बड़ा खतरनाक है। कल जे सी बी चली, जे सी बी चलने के बाद क्या हुआ, जे सी बी जब चली तो बर्फ दब गई, दबने के बाद शाम को पाला पड़ा, पाला पड़ने के बाद अब कम से कम दस आदमी ऐसे होंगे जो एक घंटे के अंदर फिसल गए, चार पांच की हड्डी टूट गई।
टिहरी जिले के चारों तरफ पहाड़ियां बर्फ की सफेद चादर से ढकी हुई है। बाहर से आने वाले पर्यटक इस सुंदर नजारे का जमकर लुत्फ उठा रहे हैं, लेकिन स्थानीय लोगों की अगर बात करें तो ये बर्फबारी किसी परेशानी से कम नहीं साबित हो रही। तो कई इलाकों में जमकर बर्फबारी हुई, जिससे दो दर्जन से ज्यादा गांव में बिजली पानी की व्यवस्था पूरी तरह से ठप हो गई। तो खाने के जरूरी सामान के लिए भी लोगों को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। तो इतना ही नहीं, जिले के चंबा मसूरी राजमार्ग बर्फबारी से बंद पड़ा है। हालांकि प्रशासन ने चंबा मसूरी राजमार्ग को खोलने के लिए तीन तीन जे सी बी मशीन लगाई है, लेकिन ये जे सी बी मशीनें भी मार्गों को खोल नहीं पाई है, जिससे लोगों को कई कई किलोमीटर की दूरी तय कर पैदल ही सफर करना पड़ रहा है।
पर्यटक इसलिए नहीं आ सकता है कि अभी रोड बंद है और सात आठ तारीख बहुत भारी बर्फ पड़ी यहाँ पे और रोड बंद होने के कारण भी नहीं आ पा रही, यहाँ पे लाइट भी नहीं है, बहुत सारी दिक्कत चल रही है आजकल यहाँ पे।
दिन से लाइट नहीं है, और यहाँ सारा रोड बंद है। ये समझ लो कि बर्फ भी ढाई तीन फुट से ऊपर गई और परेशान हैं सब लोग, इसलिए बर्फ के वजह से ना रोड खुली नहीं है। और जो है सामान पहले लाइट पानी पानी तो एक हफ्ता हो गया।
ऐसे तो काफ़ी परेशानियाँ हो रही हैं, सभी चीज़ की अस्त व्यस्त हो रखी है, सब समस्याएं हो रखी हैं। आने जाने के लिए कई किलोमीटर पैदल चलना पड़ रहा है और पानी वगैरह भी कुछ नहीं है, पानी की भी दिक्कतें हो रही हैं, लाइट भी नहीं है, मतलब बड़ी बहुत ही ज़्यादा परेशानी हो रही है यहाँ पे।
ढाई से तीन फीट बर्फ पड़ी और तीन चार दिन से रास्ते बंद हैं और बिजली बिजली भी लगभग तीन तीन या चार दिन से बंद है और पानी का भी कोई वो नहीं है।